पता नहीं, एक बार चेक करो उसको, ठीक है सारा कुछ? नहीं नहीं, अब मैंने दोबारा लगाया ना। हम्म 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 अब ठीक है, ठीक है, आ रहा है। A very good morning to all of you. Welcome to the wifistudy channel, changing the way of learning, India's number one online education channel and the part of Unacademy. Guys, इस क्लास का जो आपका टाइम है ना वो सात पंद्रह कर दिया गया है, क्योंकि 45 मिनट्स का ये एक आपका static gk का एक सब्जेक्टिव gk, static gk नहीं सब्जेक्टिव gk का एक टॉपिक जो है वो हर क्लास में आप मेरे साथ यहाँ पे करने वाले हो। जैसे कि आज पहला टॉपिक आपको नजर आ रहा है, Classical डांसेस की बात कर रहे हैं और Folk Dances की बात कर रहे हैं। देखिए, एग्जाम पर्सपेक्टिव से आप बात कर लीजिए या अपने थ्योरेटिकल पार्ट के या किसी भी नॉलेज गेन की अगर हम बात करें तो देखिए, आप कोई भी एग्जाम देने जाते हैं ना तो static gk और gk आपके एग्जाम्स के लिए या आपकी मेरिट में आने के लिए एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, ठीक है। इस सेकंड पार्ट ये कि इस पूरे session में या इस पूरे दौरान जो ग्यारह महीने बहुत सारे क्वेश्चंस कराए हैं आप लोगों को, उस दौरान एक सबसे बड़ी समस्या ये निकल के आती है कि हमें थ्योरी ही क्लियर नहीं है बहुत सारी चीजों की। जैसे आप में से मैक्सिमम लोगों को डांस और उनकी स्टेट्स के बारे में पता होगा, लेकिन ये ओरिजिन कहाँ से हुई और इसका पूरा सीक्वेंस क्या है, या आठ जो Classical डांसेस हैं उनमें क्या पोज किए जाते हैं, किस तरीके की वेशभूषा जो है वो धारण की जाती है और Classical डांस और फोक डांसेस में अंतर क्या है। या मैं ये भी बोल सकती हूँ कि हमें से कई लोगों को यही नहीं आइडिया है कि Classical डांसेस और फोक डांसेस अलग अलग होते हैं और उनके बीच में डिफरेंसेस होते हैं, राइट। तो ये आज की या आज से ये एक नया session हम शुरू कर रहे हैं static gk का, जहां पे आप मेरे साथ हर दिन क्या करने वाले हो, एक static gk का और सब्जेक्टिव gk का एक टॉपिक की डिटेल्ड थ्योरी और उसी से रिलेटेड डिटेल्ड क्वेश्चंस जो है ना वो आप मेरे साथ करोगे। थ्योरी का पार्ट जो है वो काफी डिटेल में होगा, बहुत डिटेल में होगा। उसके बाद आपको उसके लिए अलग से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पीडीएफ थ्योरेटिकल पार्ट का भी मिलेगा, टेबल्स भी मिलेंगी, चार्ट्स भी मिलेंगे, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी होगी, या उस रिलेटेड उस चीज से रिलेटेड कई सारे, जैसे अब Classical डांसेस की बात करते हैं, आपको कई लोगों के बारे में पूछा जाता है कि कौन सा पर्सन जो है वो कौन सा Classical डांस या फोक डांस, फोक डांस के लिए तो ज्यादा आपके नाम नहीं आते, लेकिन Classical डांसेस के लिए आपके कई सारे लोगों के लिए नाम आते हैं ना, तो वही आपको उनके बर्थ एनिवर्सरी, संगीत नाटक अकेडमी से रिलेटेड क्वेश्चन या पोस्टमसली उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उनको जो अवार्ड दिए जाते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे एक आपका ये सीक्वेंस है, या ये जो 7:15 की जो क्लास होगी अब से आपकी, ये एक सीक्वेंस होगा static gk की क्लास का, जहाँ पे हर दिन एक टॉपिक करेंगे और ये टॉपिक डिटेल्ड में करेंगे। कैसा आपको लगता है, कितना समझ आता है, कोई थ्योरी की पीडीएफ पढ़ने के बाद या क्वेश्चंस करने के बाद भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझसे शाम की क्लासेस में पूछ सकते हो। साइंस की क्लास जो है वो आपकी शाम की 6 पीएम की होगी। Classical डांस वाले टॉपिक की यहाँ पे ओल्ड टाइम पे 6 बजे कर दे क्लास, 6 बजे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी भाई आपकी। 6 बजे क्लास 7:15 इसलिए किया है ताकि आप आराम से उठ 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 के ये टॉपिक जो है वो कर सको। और क्योंकि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट होंगे तो मैं ये नहीं चाह रही हूँ कि आप में से कई लोग जो बिल्कुल बीच में आते हैं या कुछ, अगर या तो बिल्कुल वीडियो बाद में देख लीजिए, खत्म हो जाता है उसके बाद जब दिन में आपको टाइम मिले तब देख लीजिए, नहीं तो बिल्कुल शुरू से देखिए। वो बीच में आने वाला जो कॉन्सेप्ट है ना उससे ना आपको टॉपिक समझ नहीं आएगा, वो क्वेश्चंस में लागू हो जाता है। क्वेश्चंस में 20 करा दिए, 21वें क्वेश्चन से आप एंटर कर जाओ तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थ्योरेटिकल पार्ट के लिए बिल्कुल शुरू से लेके आखिरी तक ना आप मेरे साथ होने चाहिए। पीडीएफ टेलीग्राम पे आपकी सारी अपडेटेड हो गई हैं। चलिए ठीक है, एक बार Classical डांस के लिए बात करते हैं। ये होता क्या है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ऐसे 72 टॉपिक्स, ऐसे 72 टॉपिक जो है ना वो पूरे सिलेक्ट किए हैं और इस क्लास के अंदर पूरे 72 टॉपिक्स की एक लिस्टिंग और क्लास आपकी जाएगी जिसमें सब्जेक्टिव gk जो है ना वो भी आपका इंक्लूडेड यहाँ पे रहने वाला है। एक आपके लिए छोटा सा वीडियो आएगा जहाँ पे हम रिट्स के बारे में बात करेंगे आज या कल के अंदर। रिट्स होते हैं जो कुछ केंद्र सरकार के आ, मतलब केंद्र सरकार के बनाए हुए पार्लियामेंट के द्वारा इनिशिएट किए हुए हमारे संविधान में 5 रिट्स जो लिखे हुए हैं उनके ऊपर आपके एक छोटा सा वीडियो आएगा जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट रिलीज करती है, है ना, या जारी कर सकती है। देखिए classical dances and folk dances of India, उसके अलावा आप अनअकैडमी पे मेरी शाम की 6 बजे वाली क्लास, जिसको साइंस का ही टॉपिक पढ़ना है या साइंस ही पढ़नी है, वो 6 बजे वाली क्लास अनअकैडमी की शाम को अटेंड कर सकते हैं। और static gk की 7 पीएम पे शाम को एक एमसीक्यूज की क्लास होती है। इस क्लास के अंदर ना हम थ्योरी करने वाले हैं और साथ में इसके एमसीक्यूज जो हैं वो भी करने वाले हैं। तो आपको मेरे साथ ये 7 बजे वाली क्लास, 7:15 वाली और 9 एम की क्लास सुबह की, ये दोनों क्लास मेरे साथ अटेंड करनी है, ठीक है। आप प्लस पे भी क्लास फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। अगर आप प्लस पे अनअकैडमी के ssc के लिए सब्सक्राइब करते हैं तो वहां पे जो भी फाइनल अमाउंट होगा आपको 10% का वैल्यू रिड्यूस हो जाएगा अगर आप शिप्रा लाइव कोड यूज करते हैं ना। और बाकी फ्री लाइव क्लासेस जितनी भी होती हैं, जितनी भी पूरे अनअकैडमी पे जितनी भी फ्री लाइव क्लासेस हैं उनमें भी आप शिप्रा लाइव कोड यूज करके क्लास को देख सकते हो और सब्सक्राइब भी कर सकते हो यहाँ पे, है ना।
चलिए Classical डांसेस की अगर हम बात करें तो बेसिकली Classical डांसेस क्या बोले जाते हैं, किस तरीके से हैं, कहां से ओरिजिनेट हुए हैं। नाट्य शास्त्र नाम की पुस्तक से, नाट्य शास्त्र नाम की पुस्तक से ये Classical डांसेस जो है उनको ओरिजिनेट किया, ओरिजिनेट किया गया है। भरत मुनि के द्वारा बोला जाता है ये किताब जो है वो लिखी गई थी। Classical डांसेस बेसिकली ग्यारहवीं शताब्दी से शुरू हो जाते हैं, ग्यारहवीं शताब्दी, बारहवीं शताब्दी, तेरहवीं, पंद्रहवीं और सोलहवीं, यानी कि इलेवेंथ सेंचुरी से लेके सिक्सटीन सेंचुरी तक Classical डांसेस जितने भी हैं उनका ओरिजिनेशन बोला जाता है या ओरिजिनेट करते हैं। ये पीरियड कौन सा था इसको जरा रिलेट करिए। Classical डांसेस ज्यादातर भगवान की पूजा के लिए समर्पण किए जाते हैं या किसी चीज को दर्शाने के लिए या भगवान की ही कोई स्टोरी को डिपिक्ट करने के लिए दर्शाया जाता है। ग्यारहवीं शताब्दी और बारहवीं शताब्दी की ही अगर हम बात करें यहाँ पे तो आप याद रखिएगा कि गुप्ता पीरियड जो था, गुप्ता काल जो आप पढ़ते हो या गुप्त काल या गुप्त शासन जो हम पढ़ते हैं, गुप्त काल के दौरान ही जो Classical डांसेस हैं उनको ओरिजिनेट करने की बात की गई थी। इसको आप जरा भगवान जी से रिलेट करिए। गुप्त शासन या गुप्त काल वो काल है जहां पे शिव जी की पूजा की जा रही है, है ना। सबसे पहले भगवान की जो पूजा की गई थी वो सूर्य भगवान और इंद्र भगवान की की गई थी। बारिश के लिए और सूरज के लिए पूजा की जाती थी सूर्य भगवान की और इंद्र भगवान की। इंडस वैली सिविलाइजेशन और हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर जो दो भगवान सबसे ज्यादा पूजे जाते थे वो सूर्य और इंद्र भगवान हुआ करते थे। जैसे जैसे हम मौर्यंस के बाद गुप्ता पीरियड पे आते हैं, जो भगवान जी की पूजा की आइडियल वर्शिप जो होती है, आइडल वर्शिप जिसे कहते हैं, वो बढ़ती चली जाती है और शिवजी पे आ जाती है। अब जो हमारे डांस के फॉर्म्स हैं उसमें ज्यादातर डांस जो है वो शिवजी के लिए ही किए जाते हैं या विष्णु भगवान जी के लिए किए जाते हैं। गुप्ता पीरियड में शिवजी को मान्यता दी गई तो जो डांस ओरिजिनेट किया वो शिवजी के आधार पे ही किया। और इसी में बोला जाता है कि हमारे Classical डांसेस के दो मेन एस्पेक्ट हैं, यानी कि दो मेन तरीके हैं, जिसमें पहला जो है वो तांडव डांस बोला जाता है और दूसरा जो है वो लस्य डांस के नाम से जाना जाता है। तांडव डांस भगवान शिव जी को ही डिपिक्ट करता है और ये भगवान शिव जी जो परफॉर्म करते हैं वो डिफरेंट टाइप के डांसेस को हम बोले जाते हैं। जैसे जो तांडव डांस किया जाता है वो मूवमेंट और रिदम से रिलेटेड होता है। That is जो म्यूजिक बज रहा है उसके हिसाब से आपके हाथों के पोस्चर या बॉडी का पोस्चर या आंखों का। तांडव डांस में जब भी आपने कभी भी तांडव डांस देखा है जो शिवजी परफॉर्म करते हैं उसमें आईज की मूवमेंट पे फोकस किया जाता है कि जिस तरीके से म्यूजिक जा रहा है ना उसी तरीके से तांडव में आईज और हाथों का कोऑर्डिनेशन किया जाता है। बेसिकली ये Classical डांसेस सिर्फ इसलिए नहीं है कि आप इन आठ Classical डांसेस को याद कर लो, ये Classical डांसेस हमारे भारत के कल्चर को रिप्रेजेंट करते हैं या हमारी हम हम दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता में से हैं या सिविलाइजेशन में से हैं, इस चीज को ये रिप्रेजेंट करता है।
ग्यारहवीं शताब्दी के ये डांसेस हैं। तांडव डांस के अंदर मूवमेंट और रिदम को देखा जाता है कि म्यूजिक के साथ हमारी आंखों के कोऑर्डिनेशन या हमारे हाथों के मूवमेंट जो है वो किस तरीके से जाएंगे। और लस्य जिसको हम बोलते हैं वो ग्रेस, भाव और रस से रिलेटेड होता है। रासलीला अगर बोला जाता है तो वो लस्य से रिलेटेड होता है, जिसको हम अनुग्रह, भाव और रस, जैसे किसी के लिए प्यार दर्शाना, अगर इसको डांस में शो करना है तो वो आपका लास्य या अनुग्रह आएगा। लेकिन अगर हमें अपनी ही किसी चीज को भगवान के लिए समर्पित करना है या हमको कुछ ऐसी चीजें आंखों से कुछ बोलना है तो उसके लिए तांडव मूवमेंट और रिदम को मेंटेन किया जाता है। इसमें शिवजी का जो डांस है वो आपका सब, जैसे ग्रेसेस की अगर हम बात करें, मूवमेंट की बात करें, और अगर आपसे सिर्फ लस्य की बात करें तो अपने आप को डिपिक्ट करने की या किस तरीके से बॉडी के पोस्चर बनाए जाते हैं वो आपके लस्य में देखे जाते हैं। शिवजी का जो तांडव डांस है, आपने एक फेमस सी फोटोग्राफ देखी होगी, कई बार घरों में ये फोटोग्राफ जो है वो लगाई जाती है। तांडव भगवान शिव के द्वारा परफॉर्म किया जाने वाला डांस है जो ग्यारहवीं शताब्दी और बारहवीं शताब्दी में ओरिजिनेट करता है। ठीक है, मूवमेंट के लिए है। शिवजी और पार्वती दोनों लोग डांस कर रहे हैं। हालांकि इस डांस का बेसिक मतलब ये है कि भगवान शिव जो है ना वो तांडव दो ही केसेस में करते थे, जब या तो वो बहुत ज्यादा खुश हैं या वो बहुत ज्यादा दुखी हैं, है ना। तो तांडव डांस जो शिवजी के द्वारा परफॉर्म किया जा रहा है वो प्री, वो परफॉर्म किया जा रहा है अपने मैस्कुलाइन नेचर को शो करने के लिए या अपनी पावर और एनर्जी को शो करने के लिए। ठीक है, जो पार्वती जी के द्वारा डांस किया जा रहा है लस्य डांस, वो अपनी ब्यूटी को, हैप्पीनेस को और ग्रेस को परफॉर्म करने के लिए या शो करने के लिए ये डांस जो है वो यहाँ पे परफॉर्म किया जाता है। तीन मेन तरीके के कंपोनेंट्स होते हैं डांस में, एक नाट्य बोला जाता है, एक नृत्य नृत्य बोला जाता है और एक नृत्य बोला जाता है। मतलब डांसेस के तीन फॉर्म्स होते हैं। नाट्य नाट्य दृश्य क्या होता है, नाट्य नृत्य क्या होता है, जहां पे किसी भी एक स्टोरी को डिपिक्ट किया जाता है, एज इन हम किसी भी पर्टिकुलर एक स्टोरी को लेके डिपिक्ट कर रहे हैं। जैसे जो कृष्ण जी के द्वारा रासलीला की जाती थी या जो उनके द्वारा जो भी एक्टिविटीज परफॉर्म की गई हैं उसको डांस के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना, डांस के फॉर्म में अपना गुस्सा दिखाना, डांस के फॉर्म में अपनी हैप्पीनेस दिखाना, इस तरीके से हमने डांस को क्या किया है, तीन पार्ट्स में ना और अपने डांसेस को कन्वर्ट कर दिया है। देखो if you are, जैसे हम किसी को कुछ समर्पित कर रहे हैं, है ना, या हम बहुत ज्यादा गुस्से में हैं, या फिर जो है ना it is representing a coordination between the male and the female, right. तो जो भी डांसेस परफॉर्म किए जाते हैं वो या तो प्रेम के लिए किए जाते हैं, वीरता के लिए किए जाते हैं। कई बार जब युद्ध से राजा विजयी होके आते थे तो वीरता को प्रदर्शन करने के लिए जो डांसेस हैं वो परफॉर्म किए जाते थे। तो dances are not just the physical movement, वो आपकी एक लाइफ को, कैरेक्टर को, आपकी जो लाइफ में जो भी कुछ अचीवमेंट है या दुखी है उस चीज को दर्शाने के लिए काम करता है। हास्य, क्रोध, भय, घृणा, आश्चर्य और शांति, इसको रिप्रेजेंट करता है, है ना। अब यही सारे आपके डिस्गाइज। अब Classical डांसेस की बात करते हैं तो भारत के अंदर Classical डांसेस की संख्या टोटल बोली जाती है एट। जैसे हमने रिप्रेजेंट किया इसको, ये भरत मुनि के द्वारा रचय रचयिता जो उनकी किताब है जिसको हम नाट्य शास्त्र के नाम से जानते हैं, वहीं से ये सारी चीजें पिक की गई हैं। जब भी Classical डांसेस परफॉर्म किए जाते हैं इसमें वर्षों की मेहनत होती है और एक एक पोज को समझने के लिए बॉडी पोस्चर क्या आ, कैसा होना चाहिए। Classical डांसेस हमेशा ट्रेंड लोग ही करते हैं और भगवान के लिए समर्पित होता है, राइट। टोटल मिला के भारत के अंदर जो Classical डांसेस की संख्या है वो कितनी है, एट पोजीशंस या एट डांसेस जो हैं वो अलग अलग राज्य से ओरिजिनेट किए गए हैं, जहाँ पे कुछ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ सेंट्रल इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं और कुछ सदर्न इंडिया को। भरतनाट्यम तमिलनाडु से रिलेटेड, कथक उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है ये, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, उड़ीसी उड़ीसा से रिलेटेड, कथकली केरला से रिलेटेड, सतरिया डांस जो है ये आसाम से रिलेटेड, मणिपुरी डांस जो है वो मणिपुर और मोहिनीअट्टम जो है वो केरला से रिप्रेजेंट करता है। तो हमारे पास टोटल जो Classical डांसेस की संख्या है जो नाट्य शास्त्र के अंदर लिखी गई है वो है आठ। कितने Classical डांसेस आपको लर्न करने हैं? एट जो है ना वो याद रखिए, आठ जो है ना वो लर्न करना है। जिसमें सबसे पहले अगर मैं आपको भरतनाट्यम की बात करूं यहाँ पे, तो भरतनाट्यम तमिलनाडु के अंदर ओरिजिनेट हुआ नंदिकेश्वर का अभिनय दर्पण या उस किताब से लिख लिया गया एक डांस है। तो नाट्य शास्त्र बेसिकली जो ये आठ जगह हमने बताई हैं उनके जो बेसिक एपिक हैं या उनकी जो माइथोलॉजिकल किताबें हैं उन या बहुत ही किसी बड़े शास्त्र या मुनि के द्वारा कोई किताब लिखी होगी उसको लेके हमने डांसेस के फॉर्म्स जो हैं वो क्रिएट किए गए हैं, राइट। यहाँ पे एक सिंगल डांसर होता है, ठीक है। इस पूरा तमिलनाडु की हम बात कर रहे हैं, इस पूरे एरिया की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे एक सिंगल डांसर होगा जो सारी की सारी एक्टिविटी या जो कैरेक्टर्स है ना उनको डिस्प्ले करेगा। तो भरतनाट्यम बेसिकली एक सिंगल डांसर के द्वारा ही परफॉर्म किया जाता है और नंदीकेश्वर, नंदीकेश्वर नाम की पुस्तक से इसको लिया गया है। बहुत सारी किताबें जो हैं नाट्य शास्त्र और भरत मुनि की जो किताबें हैं ना वो इसमें आपकी भरतनाट्यम को रिप्रेजेंट कर रही हैं। अच्छा, एक चीज याद रखना है कि यहाँ पे कुछ गेस्चर्स होते हैं जो कि सिंबल्स के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे कुछ गेस्चर्स आपको जेस्चर्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ये भरतनाट्यम में ही इस्तेमाल किए जाते हैं। तभी कई लोग जो है ना वो Classical डांसेस को समझ पाते हैं, क्योंकि उनको ये पता है कि ये जेस्चर जो इस्तेमाल किए जाएंगे वो Classical डांस में कौन से Classical डांस में कौन सा जेस्चर जो है ना वो यूज किया जाता है या यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जा रहा है।
अब एक क्वेश्चन हमारे एग्जाम में जो बहुत ज्यादा पूछा जाता है, बहुत कॉमन है कि आपको किसी पर्सन का नाम दिया होता है, नृत्य या नृत्यकी का नाम दिया होता है और आपसे पूछा जाता है ये कौन से डांस से रिलेट करते हैं। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है रुक्मणी देवी, बहुत ही बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो ई कृष्णा अय्यर और रुक्मणी देवी अरुंडले, ये आपके जो ये दोनों जो लोग हैं ये भरतनाट्यम से रिप्रेजेंट करते हैं या भरतनाट्यम की पॉपुलैरिटी जो है वो इन दो लोगों की वजह से ज्यादा है। दे आर द पीपल जो उस डांस को ही at an as an whole represent कर रहे हैं यहाँ पे। तो भरतनाट्यम जो है ना करके याद रखिए, यहाँ पे हर तरीके की पोजीशंस को रिप्रेजेंट करने के लिए बात किया जा रहा है। यहाँ पे एक चीज याद रखनी है, ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट के द्वारा 1910 में इस नाटक को <coughs> कहते हैं कि 1940 में बोला जाता है कि रुक्मणी देवी जी के द्वारा वापस से इस डांस को शुरू किया गया था, इसीलिए हम रुक्मणी देवी को भरतनाट्यम का एक स्पेशल ओरिजिन के रूप में यहाँ पे जानते हैं। ठीक है, ये याद रखिए। उसके अलावा सेकंड डांस जो है वो आपका कथक हो गया। कथक डांस जो है ये परफॉर्म किया जाता है बेसिकली राधा और कृष्ण जी की जो रासलीला है ना उसको रिप्रेजेंट करने के लिए। अच्छा, इन आठ फोक डांसेस में काफी सारे फोक डांसेस आपके राधा कृष्ण की जो रासलीला है ना उसी को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उत्तर भारत में, नॉर्थ इंडिया में ये डांस जो है वो रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये डांस जो है वो रासलीला के लिए रिप्रेजेंट करते हैं, जहां पे ये देखिए ये इस तरीके की फोटोज आपको ना कथक में नजर आएंगी। कथक मुगल एम्परर के आ, मुगल एम्परर के टाइम पीरियड में बहुत ज्यादा फ्लरिश किया था। आपने कई बार ये देखा होगा, आप कभी भी मुगल एम्परर्स के जो मॉन्यूमेंट्स वगैरह बने हुए हैं ना, इन मॉन्यूमेंट्स में जाएंगे। अच्छा ये ठीक है, अभी ठीक है ना, बीच में ये थोड़ा थोड़ा नेट का इशू चल रहा है, पर अभी तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ना। अब देखो यहाँ पे कथक की बात करते हैं। कथक जो है ना वो टेम्पल ऑफ विलेजेस में परफॉर्म होने वाला डांस ज्यादा बोला जाता था, शुरू हुआ था। देखिए कथक वर्ड का मतलब क्या होता है, यहाँ पे वर्ड से समझिए। कथक वर्ड का मतलब हो गया कथा, ये कथा से रिलेटेड है, ठीक है, कथा वर्ड। ये नॉर्थर्न इंडिया में ज्यादा जो भी चीजें होती हैं उनको स्टोरी से रिप्रेजेंट करने की या डिपिक्ट करने की एक परंपरा है, प्रचलन है। विलेजेस में, टेम्पल्स में ये डांसेस बहुत ज्यादा परफॉर्म किए जाते हैं। और याद रखिएगा, जैसे मैंने बोला मुगल एम्परर के टाइम पे ये डांसेस बहुत ज्यादा परफॉर्म किए गए थे, तो हम कौन सी सेंचुरी की बात कर रहे होंगे, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी की हम बात कर रहे हैं। मुगल काल में इवन अकबर और शाहजहां के टाइम पे ये डांसेस बिल्कुल फ्लरिश थे, बहुत बढ़िया से परफॉर्म किए जाते थे। आपको इन्हीं डांसेस के ऐसे स्कल्पचर्स या जो पोइट्रीज हैं या कहानियां या जो भी बुक्स वगैरह जो पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में लिखी गई थी, वो इन्हीं तरीके की या इन्हीं कुछ पिक्चर्स को डिपिक्ट भी कर रही होती है। मुगल एम्परर के जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं उसमें इस तरीके की फोटो बहुत ही ज्यादा आम नजर आती हैं। मुगल एम्परर्स, उनके नोवेल्स, काफी सारे डांसेस जो हैं वो परफॉर्म करते थे। वाजिद अली शाह करके याद रखिए, कथक को अगर किसी ने बहुत ज्यादा प्रमोट किया तो वाजिद अली शाह, भारत के अंदर कथक को प्रमोट करने के लिए वाजिद अली शाह जो है ना ये रिस्पॉन्सिबल पर्सन है जो इन्होंने इसको रिप्रेजेंट किया बहुत बढ़िया तरीके से। सोलो डांस जो है वो कभी भी इसमें परफॉर्म नहीं किया जाता है। इवन अगर बोला जाए तो कथक ओनली Classical फॉर्म, मतलब एक अकेला ऐसा Classical डांस है जो हिंदुस्तानी और north Indian, north Indian music से रिलेट भी करता है। बिरजू महाराज सुने हैं आपने, सरिता देवी, ये दो नाम आप याद रखिए, बिरजू महाराज और सरिता देवी, सितारा देवी, सितारा देवी और लेडी लीला शुखाए जिनको मेनका के नाम से जाना जाता है, लेडी लीला शिखाए मेनका के नाम से जाना जाता है। आपको पता है ना, मेनका ऋषि आ, की तपस्या को भंग करने आई थी और उसमें सफल भी हो गई थी कुछ हद तक, लेकिन ऋषि जो थे ना ये काफी एकदम अड़िग बैठे हुए थे, तो ज्यादा कुछ मेनका हासिल नहीं कर पाई थी। लेकिन बिरजू महाराज और सितारा देवी करके याद रखें, ये कथक डांस के या कथक नृत्य के काफी इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट पर्सन्स के रूप में जाना जाता है। अब देखो कथक और कथक कली, इनके फर्स्ट नाम जो है ना वो सेम ही है, लेकिन कथक अली, कथक कली या कथक कत्था अली करके इसको जिसको बोलते हैं, तो कथक तो रिप्रेजेंट करता है आपके उत्तर भारत को, यानी कि ये जो नदर्न इंडिया है, यूपी की अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश की बात करें, कथक कली जो है ना ये इस तरीके की वेशभूषा पहन के केरल के अंदर परफॉर्म किया जाता है, केरल के अंदर। और इसमें ना कई सारे ऐसे फेस्टिवल्स होते हैं, कई सारे ऐसे केरल के अंदर त्योहार होते हैं जहाँ पे कथकली जो है वो परफॉर्म किया जाता है। थर्ड डांस आपका Classical डांस में, जिसे चकी चकियार कुथु, कुडियाट्टम या कृष्णट्टम और रामानाट्टम, केरला के कुछ ऐसी जगहों पे या ऐसे कुछ फेस्टिवल हैं जहां पे कथकली रिप्रेजेंट किया जाता है। तो कथक यूपी से या सेंट्रल इंडिया से रिलेट करता है, जबकि कथकली जो है ना ये केरला से रिप्रेजेंट करता है। याद रहेगी ये चीज, है ना। यहाँ पे अलग अलग कलर्स के जो कॉस्ट्यूम होते हैं या फेस के डिजाइन से डिसाइड किया जाता है कि जो परफॉर्मर है वो डेविल को रिप्रेजेंट कर रहा है या गॉडेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, गुस्से में रिप्रेजेंट कर रहा है, उसकी जिस तरीके की ये चित्रकली, ये चित्रकारी जो फेस पे की जाती है ना, कभी-कभी सैड फेसेस बनाए जाते हैं, कभी-कभी हैप्पी फेसेस बनाए जाते हैं, गॉडेस फेसेस बनाए जाते हैं। अगर इसमें ब्लैक कलर को ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है तो वो डेविल या एविल को जो है ना वो शो कर रहा है।
<coughs> तो कथकली में बेसिक, अच्छा देखो ये सारे तरीके के ग्रीन कलर है, हरा रंग है तो पाचा, ये राजाओं को चरित्रित करता है। चाकू अगर है तो अभिमानी लोगों को या दुष्ट जो लोग होते हैं ना उनको रिप्रेजेंट करता है। काला है तो बुरे पात्रों को चित्रित करता है। दाढ़ी के साथ रिप्रेजेंट किया जा रहा है तो वो अलग अलग तीन फीचर्स होते हैं। ऋषियों को दीप्तमान करके बोला जाता है। तो यहाँ पे अलग अलग फेसेस को रिप्रेजेंट करते हैं और अलग अलग बॉडी के जो स्ट्रक्चर्स हैं या फेस के जो एक्सप्रेशंस हैं उसके हिसाब से डिसाइड किया जाता है कि क्या एग्जैक्टली डिपिक्ट किया जा रहा है। जैसे आपकी स्क्रीन पे आपको नाइन फेसेस दिखाई दे रहे हैं, terrible, wonder, anger, pity, faces के हिसाब से स्टोरी को लोग जज कर पाते हैं और डिटेक्ट कर पाते हैं, है ना। जैसे मैंने बताया यहाँ पे इसमें कलासम जो है ना वो एक कहा जाता है जहाँ पे अपनी पूरी की पूरी बॉडी को यूज करने के बाद भरतनाट्यम जो है ये कथकली जो है वो रिप्रेजेंट किया जाता है। कथकली में बॉडी के सारे के सारे ऑर्गन और स्पेसिफिकली फेस को रिप्रेजेंट किया जाता है, क्योंकि फेस ही है जो रिप्रेजेंट कर रहा है राजा को, डेविल को, किसी भी चीज को। और रामन ये रमन कुट्टी नायर और कला मंडलम गोपी, ये दो नाम आप याद रखिए, रमन कुट्टी नायर और कला मंडलम गोपी, ये प्रोमिनेंट आर्टिस्ट बोले जाते हैं किसके, कथकली के नृत्य के, है ना। समझ आ रही है ना चीजें, थोड़ी सी इंटरेस्टिंग लग रही है यहाँ पे। Now the point is this कि <coughs> किसी भी चीज को, अब आपके लिए डांसेस इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डांसेस एग्जाम में आते हैं, लेकिन हमें ये कुछ आइडिया ही नहीं होता भाई, हम हम ऐसे पढ़ रहे हैं जैसे शादी में हम डांस करके आगे ना, वही डांस ना हम इसको सोचते हैं समझते हैं, जबकि आपको याद रखना है कि ये डांस ना कल्चरली ग्रोन अप है, इनको काफी फ्लरिश किया गया है, इनको इन डांसेस को पाला पोसा गया है, इनको प्रचलित कराया गया है, इनकी इंपॉर्टेंस इसीलिए बहुत ज्यादा। इस डांस का एक मतलब सालों लग जाते हैं लोगों को, कई कई लोगों ने अपनी पूरी जिंदगी लगाई है इन डांसेस के लिए, तभी जाके वो एकदम एग्जैक्ट एक्सप्रेशन जो है ना उनको यहाँ पे रिप्रेजेंट कर पाते हैं। कुचिपुड़ी डांस आंध्र प्रदेश से रिलेटेड है। अभी आंध्र प्रदेश में आपको लर्न करने का रटना नहीं है, समझना है। देखो कुचिपुड़ी जो है ना वो आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले का एक नाम है, कृष्णा जिला है आंध्र प्रदेश के अंदर, वहां पे एक गांव है जिसको कुचिपुड़ी के नाम से जाना जाता है। तो कुचिपुड़ी बेसिकली जो डांस फॉर्म आप बोलते हो ना, ये कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश के एक गांव का नाम है जहां पे ये डांस और ड्रामा, कुचिपुड़ी डांस ड्रामा है, यानी कि एक ऐसा डांस जहां पे स्टोरी को डिपिक्ट किया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया इसमें मेजोरिटी डांस जो है वो या तो फेस के एक्सप्रेशन, कथकली फेस के एक्सप्रेशंस को शो कर रहा है, जिस फेस को देख के आपको पहचानना है कि ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना। उसी तरीके से कुचिपुड़ी जो होता है, कुचिपुड़ी नृत्य में जो डांस है ना वो इस तरीके से इस तरीके से परफॉर्म किया जाता है कि आपको एक पूरा ड्रामा बिना बोले सिर्फ हैंड्स के जेस्चर से वो ड्रामा या जो स्टोरी है ना वो पूरी आपको पता रखनी चाहिए। यहाँ पे यक्षगान के नाम से भी इसको कई कई जगह पे जाना जाता है, या फिर यक्षगान आंध्र प्रदेश से रिलेट करता है, तो कई जगह आपको ये देखने को मिलता है ना, यक्षगान आपसे अलग से पूछा जाता है, तो यक्षगान इसी से रिलेटेड है। अच्छा, कुचिपुड़ी जो है वो सिद्धेंद्र योगी के द्वारा और यामिनी कृष्णा मूर्ति, ये आप सुने होंगे काफी नाम, ये आपके एग्जाम में काफी ज्यादा पूछा भी जाता है। यामिनी कृष्णा मूर्ति कौन से डांस से रिलेटेड हैं, तो क्या लिखते हैं, कुचिपुड़ी नृत्य से रिलेटेड है और one of the most famous dancer करके इनको बोला जाता है, यामिनी कृष्णा मूर्ति और राजा रेड्डी, राजा रेड्डी और यामिनी कृष्णा मूर्ति करके याद रखिएगा। इनफैक्ट वैष्णव, ये सारे जो आपके आठ Classical डांस है ना, ये भक्ति मूवमेंट के दौरान शुरू हुए थे। ये सूफिज्म और भक्ति ये भगवान को प्रे करने के लिए, डांस और ड्रामा परफॉर्म करने के लिए दो सेक्ट्स जो है ना वो शुरू हुए थे, दो अलग अलग ब्रांचेस, जिसमें एक को सूफी म्यूजिक या सूफीज्म बोला जाता है और एक को बोला जाता है भक्ति मूवमेंट। भक्ति मूवमेंट के अंदर ये सारे के सारे Classical डांस आते हैं और भक्ति मूवमेंट के अंदर पहला Classical डांस जो आपका बेसिकली बहुत ज्यादा भक्ति मूवमेंट के अंदर फेमस हुआ था वो था कुचिपुड़ी, या ज्यादा प्रचलन में आया था राजा महाराजाओं के द्वारा। ये राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के लोग, सतवाहना डायनेस्टी, चेरा, चोला, पांड्या, इनके यहाँ शुरू से चल रहा था, लेकिन ये प्रोमिनेंट होता है आके सोलहवीं शताब्दी, सोलहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास, जब मुगल पीरियड के पैरेलली बहुत सारी साउथ में डायनेस्टीज जो है वो चल रही है, है ना, उन्हीं के दौरान। तो यहाँ पे भक्ति मूवमेंट इससे रिलेटेड हो गया इन Classical डांसेस से, और भक्ति मूवमेंट में हिंदुइज्म या हिंदू के जो भगवान हैं, शिव जी, विष्णु जी, पार्वती, कृष्ण जी या जैसे और भी ब्रह्मा जी हैं, इनको रिप्रेजेंट किया जा रहा है। सूफिज्म, सूफी सेंट के द्वारा, सूफी संतों के द्वारा, जहाँ पे एक पर्टिकुलर म्यूजिक को इस्तेमाल करके भगवान मतलब अल्लाह को मनाने की कोशिश की जाती है। तो ये दोनों सेक्ट्स एक ही साथ शुरू हुए थे, जिसमें अगर वैष्णव वैष्णविज्म की बात किया जाए, वैष्णविज्म शुरू हुआ था कुचिपुड़ी नृत्य के साथ ही, जो कि आंध्र प्रदेश में बहुत ज्यादा फेमस हुआ था। कुचिपुड़ी नृत्य में फेसे, फेशियल एक्सप्रेशंस पे इतना ज्यादा फोकस नहीं किया जाता, जैसे कथकली में फेशियल एक्सप्रेशन सब कुछ है, इसीलिए हाईलाइट किया जाता है हर एक पार्ट को, ताकि जब आईज की मूवमेंट होगी तो वो आईज की मूवमेंट क्लियरली बताएंगी। लेकिन कुचिपुड़ी नृत्य में जो है ना वो ड्रामा के फॉर्म में किया जा रहा है, तो ऑर्नामेंट्स यूज किए जाते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा मेकअप के ऊपर फोकस नहीं किया जाता है। और बुरुग नाम की, बुरुगु नाम की हल्की सी जो लकड़ी होती है ना, उससे सारा मेकअप करते हैं। मोहिनीअट्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट डांस। मोहिनीअट्टम एक ऐसा डांस है जहां पे फीमेल्स रिप्रेजेंट करती हैं इस डांस को, और फीमेल इस तरीके से रिप्रेजेंट करती है डांस को as in they are getting ready, है ना, अपने को तैयार कर रही हैं।
किसी चीज को या किसी को प्रसन्न करने के लिए, जैसे भगवान की पूजा भी साफ सुथरे वस्त्रों, देखिए भगवान जी को तो नहीं पता ना आप नहा के उनकी पूजा कर रहे हो या बिना नहाए पूजा कर रहे हो, लेकिन शास्त्रों के हिसाब से या आपने जो भी अपने घरों में बुजुर्गों से सुना होगा कि भाई भगवान की पूजा ना, भगवान के मंदिर की अगर लाइट भी जलानी है आपको तो बिना नहाए नहीं जलाने देंगे ना आपके घर वाले, है ना। या कई घरों में ये रूल्स ही होते हैं कि बिना नहाए आपको खाने को कुछ नहीं मिलेगा। ये सारी चीजें जो है ना भगवान को नहीं देख रहे कि आप नहा के कर रहे हो पूजा या आप, लेकिन आपके इनर सेंट, इनर सोल में ये चीज बसी हुई है और आपकी खुद की इंस्टिंक्ट या आपकी खुद की विल कभी अलाउड नहीं करती ना कि बिना नहाए आप भगवान जी को पूजा कर लो या हम गंदे संदे हैं और भगवान जी को ना उठा ले। ये हमारी खुद की विल भी नहीं आ रही है, ये जेनेटिकली डेवलप्ड है। आप ये नहीं सोचिएगा कि आपको रिस्ट्रिक्टेड किया जा रहा है या कुछ, लेकिन आप खुद से भी ये नहीं करोगे, मम्मी पापा नहीं भी बोलेंगे ना तो भी आप बिना नहाए भगवान जी को उठाओगे नहीं। रीजन, ये हमारे जेनेटिकली खून में है क्योंकि ये हमारा तब से ही चला आ रहा है, तो we are genetically modified for this particular part, right. तो यहाँ पे मोहिनीअट्टम की जब हम बात करते हैं तो मोहिनीअट्टम एक ऐसा डांस है जो कि रिप्रेजेंट किया जाता है खुद को रेडी करने से रिलेटेड। मोहिनी, ये लॉर्ड विष्णु के एक अवतार की बात की जाती है। मोहिनी वर्ड जो यहाँ पे इस्तेमाल किया जा रहा है, मोहिनी वर्ड जो है ना ये लॉर्ड विष्णु, जैसे मैंने बोला ये भगवान शिव जी के लिए या विष्णु को रिप्रेजेंट करते हैं ये Classical डांस, तो ये विष्णु जी को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। 1709 में मझा, मझ मगलमम, मग, मझ मगलम नारायण नम, नमपूतरी के द्वारा, नमपूदरी जिसको बोलते हैं, नमपूदरी आपने सुना होगा, ये उनके द्वारा लिखा हुआ पूरा Classical डांस है। बाद में इसको महाराजाओं के, महाराज जैसे बड़े-बड़े राजा या महाराजा जो थे उनके द्वारा इनको रिप्रेजेंट किया जाता था। और ये अकेला एक ऐसा डांस है जिसको मूवमेंट्स में इस्तेमाल किया गया था। मूवमेंट्स मतलब जैसे कि हमको ये जो, आजादी के लिए मूवमेंट्स थे, तो सदर्न एरिया में जो ब्रिटिशर्स के खिलाफ मूवमेंट्स किए जा रहे थे उन मूवमेंट्स में भी इस पर्टिकुलर डांस को जो है ना वो परफॉर्म किया जा रहा था। मेकअप सिंपल ड्रेसिंग के साथ। अब ये देखिए, अब आपको ये अभी तक के डांस समझ आ गए, कथकली, भरतनाट्यम, मोहिनीअट्टम, कुचिपुड़ी और ओट्टामुथुली। यहाँ पे एक कथकली केरला से रिलेटेड, भरतनाट्यम तमिलनाडु से, मोहिनीअट्टम केरला और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से रिलेटेड ये कुछ डांस परफॉर्म किए जाते हैं। उड़ीसी जैसे आपको नाम बता रहा है ये उड़ीसा से रिलेटेड है। और गीता गोविंद, जो लिखी गई है, गीता गोविंद, जो जयदेव के द्वारा, जो गीता गोविंद नाम की जो ये मतलब, जयदेव की, जयदेव के द्वारा गीता गोविंद नाम की किताब लिखी गई थी, उसी किताब के अंदर उड़ीसी नृत्य जो है वो वहीं से ही उन सिद्धांतों को पालन करते हुए उड़ीसी डांस जो है वो परफॉर्म किया जाता है। यहाँ पे जो म्यूजिक बजता है वो फ्लूइड, सितार, वायलिनिस्ट के आधार पे बनाया जाता है और मेनली इसमें साड़ी परफॉर्म, साड़ी परफॉर्म करते टाइम जो है वो पहनी जाती है। अलग अलग तरीके के जो इसमें ड्रेसेस हैं वो उनको इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, सतरिया डांस, अभी पीछे एग्जाम्स के कुछ पीछे एग्जाम्स में क्या हो रहा था कि सतरिया के बारे में ना बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे। Classical डांस है लेकिन सतरिया हमको तब तक नहीं पता था जब तक एग्जाम में नहीं पूछा जा रहा था कि भाई किस कॉन्टेक्स्ट में आपका डांस वगैरह है। तो सतरिया डांस असम में इंट्रोड्यूस किया गया, वैष्णव संत से रिलेटेड है। शंकरा देव जो है वो वैष्णव फेथ से रिलेटेड थे, उन्होंने ही इस सतरिया नाम के नृत्य को फेमस कराया वैष्णव धर्म को प्रचार करने के लिए। वैष्णव धर्म विष्णु जी से ही रिलेटेड है यहाँ पे, तो जिस तरीके का उनका डांस है या जो वैष्णव की, देखिए सतरिया वर्ड किससे रिलेट किया गया है, सतरिया वर्ड जो है ना ये जो वैष्णव के मठ जो बनाए जाते हैं या वैश-, विष्णु भगवान की जो पूजा करते हैं उनके जो मठ बनाए जाते हैं उन मठों का नाम भी सतरिया करके बोला जाता है। वहीं से ये शब्द जो है ना सतरिया उठाया गया है। असम के अंदर बेसिकली ये डांस जो है वो बहुत ज्यादा फेमस होता है, अलग-अलग कॉस्ट्यूम पहन के ये डांस परफॉर्म किया जाता है। अच्छा, मणिपुरी, मणिपुरी डांस में रिप्रेजेंटेशन फीमेल और मेल या ग्रुप डांस करके इसको बोला जाता है। लाई हरोबा ये अर्लीस्ट डांस है ना जो मणिपुर में फॉलो किया गया था, बाद में यही डांस जो है मणिपुरी डांस के रूप में फॉलो किया जाता है। अब अगर अच्छा ये देखिए, ये तो है आपके सारे के सारे आठ डांस जो हमने बोला, इसमें, अ, मणिपुरी डांसेस के काफी ज्यादा प्रोमिनेंट, अ, नेम्स हैं जो आपको एग्जाम में या कहीं भी पढ़ने को आराम से मिल जाते हैं। सती, सतारिया, मणिपुरी डांस, ये सारा ये एक जैसे ही डांस है दोनों के दोनों, ये सारे के सारे आपके आठ Classical डांस। अब फोक डांसेस की जरा बात करिए। अच्छा, फोक डांसेस में कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं होते हैं, ये फ्री स्टाइल डांस बोला जाता है। जैसे Classical डांस और फोक डांस में अगर मेजर दो डिफरेंसेस आपको पूछने होंगे तो पहला तो ये है कि Classical डांसेस जो हैं वो strict rule and, uh, rule and orders या जो पिक्चर्स हैं या मोशंस हैं उनके द्वारा उनके अंडर ही किया जाता है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी आके डांस कर दिया और Classical डांस हो गया, नहीं, वहाँ पे प्रॉपर, अ, ड्रेसेस में ही पहन के परफॉर्म किए जाते हैं डांसेस और उसके बाद प्रॉपर गेस्चर्स होते हैं। और दूसरी चीज, भगवान को प्रसन्न करने के लिए ही किए जाते हैं Classical डांस, या भगवान की ही स्टोरी को खुश करने के लिए उन्हीं की स्टोरी को डिपिक्ट किया जाता है। फोक डांसेस में ऐसा नहीं होता है। फोक डांसेस किसी पर्टिकुलर ओरिजिन, अ, से बिल-, मतलब एरिया से बिलोंग करते हैं। हो सकता है कुछ ट्राइबल ग्रुप्स हैं, उन्होंने अपनी कोई डांस जो है वो शुरू किया, अब तो वो आप उनका फोक डांस हो गया। जो कुछ कम्युनिटी में किसी राज्य की किसी कम्युनिटी के किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन के द्वारा जो डांस परफॉर्म किए जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, फोक डांसेस के रूप में जानते हैं। ठीक है, हर एरिया के हर स्टेट के अलग-अलग फोक डांसेस हैं जो आपसे एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। नाउ ये folk dances pre harvest season भी हो सकते हैं, मतलब फसल कटी तो भी मनाया जा सकता है, फसल बोई तो भी मनाई जा सकती है, बारिश आई है तो मनाया जा सकता है।
या कभी कभी डांस खुश करने के लिए भी बनाते हैं, भाई बहुत टाइम से बारिश नहीं हो रही है, फसलें खराब हो रही है, तो कोई ना कोई एक फोक डांस जो है वो रिप्रेजेंट किया जाता है। रेगिस्तान में एकदम सुनसान एरिया में कालबेलिया डांस जो है ना वो परफॉर्म किया जा रहा है राजस्थान के अंदर। तो फोक डांसेस फ्री स्टाइल होते हैं, कुछ उनमें रूल्स रेगुलेशन नहीं होते हैं, किसी भी तरीके से डांस जो है वो परफॉर्म किया जा सकता है। ड्रेसेस जो हैं वो अपनी कन्वीनियंट के हिसाब से पहनी जाती हैं, मेकअप बिल्कुल भी कोई ज़रूरी नहीं होता है, जो ओरिजिनली वो जिस तरीके से रहते हैं। कई बार शादियों से पहले फोक डांस को ही परफॉर्म किया जाता है, है ना, कुछ फीमेल से रिलेटेड जो है ना फोक डांसेस परफॉर्म किए जाते हैं। तो फोक डांसेस आपके जिस एरिया में ओरिजिनेट हुए हैं उनके आपको नाम याद रखने हैं। फोक डांसेस की संख्या वेरी करती है। भारत के अंदर फोक डांसेस की संख्या 40 से ज्यादा है, 40 प्लस, जहां पे आपको इसी सीरीज में दिख जाएंगे। बाकी अगर मैं 28 राज्यों की और 8 यूनियन टेरिटरीज की बात करूं यहाँ पे, तो ये नंबर कहीं और बढ़ के जाता है, 40 जो रिकॉग्नाइज्ड डांसेस है। उसके अलावा छोटे मोटे कई जगह पे परफॉर्म किए जाते होंगे तो पता नहीं चलते होंगे। जैसे आंध्र प्रदेश, कुचिपुड़ी तो इसका Classical डांस हो गया, तो यहाँ पे पहला वाला जो लिखा है ना वो Classical डांस है। आंध्र प्रदेश ये रहा आपका, यहाँ पे जो डांस परफॉर्म किए जाते हैं डप्पू, टपेटा, लंबड़ी, धीमसा, कोलट, कोलटम, बुट्टा मोमालू, बीरानाट्यम, भाम कल्पम, ये सारे के सारे आपके आंध्र प्रदेश से रिलेटेड। उसके अलावा आप मुझे स्क्रीन पे ना आपके कुछ डांसेस लिखे हैं, आप सिर्फ ये बताइए ये डांसेस कौन से राज्य से रिलेटेड हैं। बिहू, बिछुआ, नाट पूजा, महाराज, कली गोपाल, बगुरुम्बा, नागा डांस, खेल गोपाल, तबल चोंगली, कैनाऊ और झुमरा होपजानी, ये डांसेस कौन से स्टेट से रिलेटेड है ये बताइए। नहीं नहीं, ये आपको यहाँ पे ये नहीं पता लगेगा कि कौन से फसल से रिलेटेड है और कौन से जो है ना ये रिलेट कर रहे हैं आपके फसल से या कौन से रिलेट कर रहे हैं बारिश से। आप स्टेट वाइज इनको लर्न करिए। यहाँ पे ये डांसेस कंबाइंड फॉर्म में किसी भी रूप में इस्तेमाल कर लिए जाते हैं, तो उसके लिए तो आपको नहीं ऐसे लर्न करना पड़ेगा, आपको टोटल जो है ना वो लर्न करने पड़ेंगे। जैसे ये फोक डांसेस हैं जो आपकी स्क्रीन पे फोक डांसेस अभी के अभी लिखे हैं, आप जरा बताइए ये फोक डांसेस जो हैं ये कौन से राज्य से संबंधित है, कौन से राज्य से संबंधित है? आ, अच्छा ये एक ही राज्य के हैं तो टेंशन नहीं, ये एक ही राज्य के हैं। बिहू से ही पता लग गया ना, बिहू से पता लग गया कौन से डांस कौन सी स्टेट से रिलेट कर रहा है, ये आसाम से रिलेट कर रहा है भाई। मैप में जरा आसाम ढूंढते कहाँ है कहाँ है, ये रहा है ना, ये आपका आसाम। तो ये जो डांसेस हैं बिहू, बिछुआ, नाट पूजा, नथ पूजा, महाराज, काली गोपाल, बगुरुम्बा, नाग डांस, खेल गोपाल, ये सारे के सारे आपके डांसेस जो हैं वो बोले जाते हैं असम से रिलेटेड। अच्छा ये किससे रिलेटेड है बताइए? जाता जतिन, बखो बखैन, पनवारिया, सामा चकवा और विदेशिया, सारे के सारे एक ही स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कौन सी स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं बस ये बता दीजिए।
स्टैटिक, देखिए static gk में आप लोग का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि नहीं हमको कोई ना टॉपिक ही नहीं करा रहा है, हमको थ्योरी नहीं करा रही है, तो हम आपको ना आंसर कैसे दें। जब हम क्वेश्चन, मैं आपसे जब क्वेश्चंस करती हूँ या पूछती हूँ तो आपका मेन कॉन्सेप्ट यही होता है कि भाई हमको थ्योरी नहीं करा रहा। तो हेयर इज द सोल्यूशन। इस क्लास के अंदर 72 टॉपिक्स कुछ मैंने डिसाइड किए हैं जो मैंने आपको एक वीडियो में दिखाए भी थे। 72 टॉपिक है, हालांकि मुझे उसमें 5-6 मैंने और ही ऐड कर लिया अभी तक। 80 टॉपिक्स के ऊपर हम बात करेंगे और हर दिन एक टॉपिक और उसके क्वेश्चंस करेंगे ताकि आपके दिमाग में ये चीजें क्लियर हो और आपको पता हो कि आज मेरा ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। आप एक रजिस्टर बनाइए और अगले 3 महीने तक मेरे साथ जुड़े रहिए। अगले 3 महीने के अंदर 80 ऐसे टॉपिक जिसके बाद आपको static gk लगेगी बहुत आसान। ये 80 टॉपिक वो हैं जो हर एक एग्जाम में पूछे ही जाते हैं किसी ना किसी फॉर्म में। अब आप कोई एक एग्जाम तो नहीं दे रहे होगे, आप बहुत सारे एग्जाम दे रहे होगे, या कोई भी एक एग्जाम आप देने जाते हो तो वहां पे ये तो नहीं है कि आप लिमिटेड कुछ भी चीजें पढ़ के जाओगे, आप सिर्फ हिस्ट्री पढ़ोगे या आप सिर्फ static gk पढ़ोगे। gk सबसे वास्ट है, है ना, इसी के अंदर ही आपका साइंस इंक्लूडेड है, इसी में आपका history, polity, geography, economics, static GK, current GK, world GK, current affairs, ये सारी चीजें इंक्लूडेड है। लेकिन क्या मैं ऐसे 80 टॉपिक्स निकाल सकती हूँ जो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो, या इन 80 टॉपिक को करने के बाद gk आपके हाथ में हो, है ना। तो ये वही टॉपिक है, मेरे साथ जुड़े रहिए इस क्लास के अंदर, सारे के सारे टॉपिक आप मेरे साथ कंप्लीट कर लोगे। जाता जतिन बखो बैखन पनवारिया, ये कौन से राज्य से रिलेटेड है ये बताइए, कौन से राज्य से रिलेटेड है? आज एक फेस्टिवल भी है, आज छठ पूजा है ना, छठ पूजा जो है वो कौन से राज्य के लोगों के लिए है या कौन से राज्य के लोग मनाते हैं ये बताइए, उसी से रिलेटेड ही चंदन, साइंस की क्लास आपकी शाम को 6 बजे, साइंस की क्लास जो है ना वो gk का ही पार्ट है आपका, तो उसके लिए अगर मैं एक क्लास भी चलाऊंगी तो मोर देन सफिशिएंट होगा आप लोगों के लिए भी, है ना। तो एक बार पहले आप ये पूरा static gk के 80 टॉपिक जो है उनको कंप्लीट करिए, क्योंकि साइंस पिछले 11 महीने से हम कर रहे हैं, है ना, पिछले 11 महीने से मैं आपको साइंस करा रही हूँ। अब ये साइंस एग्जैक्टली पूरी की पूरी कोई आपका ऐसा एग्जाम आगे कुछ नहीं आने वाला है जिसमें सिर्फ और सिर्फ साइंस ही पूछी जाती हो। मेरी बात समझ रहे हो आप? group d का पेपर था, उसमें सिर्फ आपको साइंस ही पूछी जाती थी 25 नंबर की, लेकिन आगे ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं है जिसमें सिर्फ साइंस पूछी जाती हो। साइंस मैक्सिमम आएगी उसे 2 से 3 आएगी, तो उसके चलते ना हम static gk के टॉपिक्स को खराब नहीं करेंगे। और दूसरी इंपॉर्टेंट, इन्हीं 80 टॉपिक में आपके कई सारे साइंस के टॉपिक्स भी हैं, जैसे डेफिशिएंसी और डिजीज वाला है, फिजिक्स के फॉर्मूले हैं, केमिस्ट्री की इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, केमिस्ट्री के फॉर्मूले हैं, वो सारी चीजें भी आपकी इसी में इंक्लूडेड हो जाएंगी। तो आप gk पढ़िए, साइंस को अलग से पढ़ने का जो कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा सा दिन के लिए हटा दीजिए, लेकिन फिर भी साइंस क्योंकि आप लोग को बहुत प्यारी है ना, तो इसीलिए 6 पीएम की क्लास सिर्फ साइंस की रखी है, है ना। सुबह की क्लास, अ, जो है और शाम की 7 पीएम की क्लास जो है वो static gk की कर लीजिए, राइट।
सौ नंबर का साइंस आएगा। तो सौ नंबर की साइंस के लिए आप आ, शाम को छह बजे वाली क्लास में आओ, मैं एडिशनली भी क्लास लगा लूंगी। छत्तीसगढ़ एसीएफ हंड्रेड नंबर का साइंस किसमें आता है? कब है ये पेपर छत्तीसगढ़ एसीएफ? छत्तीसगढ़ एसीएफ का पेपर तो देखना पड़ेगा। एसीएफ क्या है? पब्लिक सर्विस कमीशन होगा ना। सौ नंबर का पेपर, बाप रे बाप, ऐसा कौन सा पेपर है, मैंने तो कभी नहीं दिया आज तक। साइंस कर लेंगे। देखो साइंस जो है ना, साइंस के लिए देखो मैं कहीं नहीं जा रही हूँ और आप भी अभी कहीं नहीं जा रहे हो, है ना। साइंस की शाम की जो छह पीएम की क्लास है उसमें मैं ज्यादातर क्वेश्चंस की अब डिटेलिंग और एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन आपको देने की कोशिश करूंगी। यानी कि अगर आप मेरे साथ तीस क्वेश्चन कर रहे हो तो उन तीस क्वेश्चन की डिटेलिंग और नॉलेज आपको पूरी मिल जाएगी। इफ you want कि साइंस का एक और क्लास होना चाहिए तो इस वाले क्लास के अंदर मैं काफी सारे टॉपिक्स जो है ना वो आपके इंक्लूड कर लूंगी, राइट। तो ये याद रखिए, ये पूरा हंड्रेड नंबर का साइंस, ऐसा जॉब रहे ना, मतलब अगर ऐसा पेपर हो तो उसमें मैं तो मतलब आराम से भाई क्या मजे ही आ जाए ना, साइंस के सौ क्वेश्चन देख के एकदम खुशी आ जाए अंदर से। चलिए ठीक है, ये बिहार के लिए है आपके, ये आ, जता जतिन, बखाओ बखिन, ये सारे डांसेस आपके बिहार के लिए। और चंदन पिछले कुछ दिनों में ना मैंने बहुत सारी चीजें करा दी है। बायो का पूरा सिलेबस मैंने शाम को भी कराया था और उसके अलावा रिवाइज भी कराया था। फिर भी आप मुझे एक बार जो टॉपिक्स हैं उनकी लिस्टिंग बता दीजिए। अब साइंस में ना वो टॉपिक कर लेते हैं जिन टॉपिक्स में आपको लगता है कि भाई ये ना, आप सब्जेक्ट मत बताइए कि फिजिक्स करिए, केमिस्ट्री करिए, बायो करिए, आप साइंस में टॉपिक्स बताइए कि हमको ना ये वाले टॉपिक में कभी हमको समझ नहीं आ रहा, वही टॉपिक मैं इस वाली क्लास के अंदर इंक्लूड कर लूंगी एज एन static gk का एक टॉपिक बना के। जैसे अगर आपको डिजीज वाला टॉपिक नहीं समझ आता है, या आपको फिजिक्स में जो है ना ग्रेविटेशन नहीं समझ आता है, या आपको जो है ना ये केमिस्ट्री के अंदर मान लीजिए रिएक्शंस नहीं समझ आते हैं, तो आप ऐसे टॉपिक लिख के मुझे इसी वीडियो के नीचे लिखिए कि आपको किस टॉपिक में दिक्कत है। गरबा, डांडिया रास, तिपानी और भवाई, ये कौन से स्टेट से रिलेटेड है? अरे वाह क्या बात है, फंटास्टिक वर्ल्ड। ये देखो गरबा जो है वो कौन से डांस, कौन सी जगह से रिलेटेड है? तो गुजरात, है ना। अब ऐसे ही थोड़े से आपके ना ब्रेन स्टॉर्मिंग जो क्वेश्चन होते हैं ना वो मैं लेके आऊंगी ताकि आपको पढ़ने में भी static gk के टॉपिक्स मजा आए। झूमर, फाग, धाप, धमाल, लूर, गुग्गा, खोर और घगोर, ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? राजस्थान गलत बता दियो, राजस्थान गलत बता दियो।
नहीं नहीं नहीं, अभी ये जीडी का एग्जाम है, कुछ भी एग्जाम है। अब आपके 80 टॉपिक जो है ना ये static gk के ही होंगे। साइंस की क्लास शाम को 6 बजे, दो क्लासेस आप फॉलो कर लीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, किसी एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं आएगी। गुजरात और हरियाणा, बिल्कुल ये हरियाणा से रिलेटेड है। झूमर जो है, ये वाला जो झूमर लिखा हुआ है, ये वाला, ये आपके हरियाणा का है, राइट। जब आप घूमर बोलते हो, घूमर, तो राजस्थान का है। और इसी स्पेलिंग को अगर मैं ऐसे लिख दूं झूमर, तो ये झारखंड हो जाता है। इन फोक डांसेस में दिक्कत यही आती है कि हमको ना इनको जब फोक डांसेस पूछे जाते हैं तो कई सारे ऐसे कंफ्यूजन से हैं, है ना, कंफ्यूजन से डांसेस हैं। तो आप कैसे करें यहाँ पे, कैसे करें? देखो झूमर जो है ना ये हरियाणा से रिलेटेड है। जब J H U M R A U M A R लिखा जाता है तब ये हरियाणा का है। घूमर जब लिखा जाता है, जब घूमर तो आप भूलोगे नहीं, दीपिका पादुकोण तो याद है, घूमर घूमर करके, वो तो आप भूलो कोई नहीं, है ना। ये राजस्थान से रिलेटेड हो गया। और जब आपको झूमर में डबल ओ लिखा आता है ना तो ये झारखंड से रिलेट करता है। यही चीजें हैं जो आपको इसमें फोक डांसेस वगैरह में थोड़ी सी अच्छे से याद रखनी है यहाँ पे। तो झूमर जो है ये यू वाला जो है ये हरियाणा का है, डबल ओ वाला जो है वो झारखंड का है, और जी एच अगर लिखा होता है तो राजस्थान का है। ये करके याद रखिए। और इसमें भी एक और, हाँ इसमें भी एक और घुमूरा जो बोला जाता है ना, घुमूरा, देखो अब और भी कॉम्प्लिकेटेड आप लोग खुद ही करते हो। घुमूरा वर्ड लिखा हो, घुमूरा एंड में ए लग जाए तो ये उड़ीसा से रिलेटेड है। इसी तरीके से ये फोक डांसेस में कई बार ऐसे कंफ्यूजन आपके शुरू हो जाते हैं। अब समझे आप यहाँ पे देखो, अगर J H U M A R है तो वो हरियाणा है, घूमर जी एच है तो वो राजस्थान से है, J H double O M A R है तो वो झारखंड से रिलेटेड है, और अगर घूमरा कर दिया, डबल ओ आर ए कर दिया तो वो उड़ीसी से रिलेटेड है। तो चार स्टेट्स एक ही तरीके के वर्ड को अलग-अलग तरीके से लिख रहे हैं। जैसे एक, एक चीज देखो, राजस्थान में, राजस्थान एक कल्चरल अपने आप को रिप्रेजेंट करता है, पर कभी आप ये देखे हो कि राजस्थान के लोगों को आपस की ही बोली समझ नहीं आती है। मतलब if somebody is from the Jaisalmer, है ना, जैसलमेर वाले लोगों की भाषा जयपुर या ये जो ये वाली बेल्ट है बीकानेर या इधर वाली बेल्ट के लोगों की भाषा समझ नहीं आती है। तो वहां पे राजस्थान में ही खुद जो है ना इतनी तरीके की भाषाएं हैं कि उनको खुद भी एक दूसरे की लैंग्वेजेस में मतलब समझ तो सभी जाते, समझ तो हम भी जाते हैं लैंग्वेज, लेकिन ऐसे थोड़ी कि हम बोलना और डिफरेंसेस करना शुरू कर दें। तो ये लैंग्वेजेस इस तरीके से रिप्रेजेंट करिए, है ना, ये पूरा यहाँ पे। तो ये आपके सारे फोक डांसेस जो है ना वो आपको लिख के दिए हैं। आज की पीडीएफ आपकी एकदम ऐसी होने वाली है ना कि कम से कम दो घंटे लगेंगे। जम्मू कश्मीर में रौफ, हिकत, मंजदस, कुदनाच, धमाली, कर्नाटका में यक्षगान, हुटारी, सुगी, कुनीथा, करगा, लंबी करके आपके वेस्ट बंगाल में काठी गंभीरा धाली, जतरा, बाउल, मराशिया, महल और कीर्तन, राइट। अब ये राजस्थान में है ये घूमर, तो जी एच यू लिखा जाए या जी एच डबल ओ लिखा जाए तो ये आपका राजस्थान से रिलेटेड है। उसके अलावा कालबेलिया राजस्थान के जैसलमेर का रेगिस्तान में होने वाला एक इंपॉर्टेंट डांस। छत्तीसगढ़ में गौर मारिया, राउत नाच, पंडावनी, झारखंड में कर्मा मुंडा, अग्नि झूमर, जनानी झूमर, मर्दाना झूमर। अब देखो यहाँ पे झूमर, ये वर्ड देखो यहाँ पे जे एच यू झूमर जब लिखा जाता है तो यहाँ पे दो तीन तरीके के झूमर डांस है। अब इसमें भी डांस के डांस होते हैं, पता है आपको, बिहू में भी, आसाम में जो है उसमें कई सारे सब सेक्शंस है, मेल फीमेल अलग अलग ना रिप्रेजेंट कर रहा होगा। गोवा के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर सारे के सारे डांसेस एक बार आप लर्न करिए। और क्वेश्चंस जो है ना वो मैं आपको कराऊंगी अभी जब हमारी नौ बजे की क्लास होगी। तो एक बार ये पूरा टॉपिक जो है ना वो मेरे साथ आप परफॉर्म कर लोगे, एक बार पूरा टॉपिक पढ़ लोगे तो एंड में जो है ना वो आपके क्वेश्चंस वगैरह का सेगमेंट जो है ना वो हम नौ बजे की क्लास में करेंगे, है ना। तो नाइन पी एम की क्लास में आप मेरे साथ जो परफॉर्म मतलब जो चीज पढ़ोगे वो होंगे उसी टॉपिक के क्वेश्चन। तो I hope I am very loud and clear कि सुबह सवा सात या सात बजे ही रखेंगे कभी टाइम, सवा सात फोर्टी फाइव मिनट की क्लास होगी, सात बजे या सवा सात बजे, जहां पे आप static gk का टॉपिक पढ़ोगे, सब्जेक्टिव gk का एक टॉपिक पढ़ोगे, और इसी सब्जेक्टिव gk में आपके सारे सब्जेक्ट आते हैं। साइंस भी आपकी gk का ही पार्ट है, अनलेस एंड अनटिल आपको ये एक ऐसा पेपर नहीं दे रहे जहां पे सौ साइंस के क्वेश्चन आ रहे हैं, otherwise science is a part of subjective GK only. तो साइंस जो है ना वो मैं यहीं पे टॉपिक्स कराऊंगी, हर दिन एक नया टॉपिक होगा। आप एक रजिस्टर बना लीजिए, उस रजिस्टर के अंदर उस टॉपिक का नाम लिखिए, उससे रिलेटेड जो भी चीजें आपने नहीं सीखी हैं वो लिखिए, और पीडीएफ जो आपको अपडेट की जाएगी उसको एज इट इज प्रिंट निकालिए और उसको रखिए और उसको पढ़िए। ये पीडीएफ जो आपकी बनाई जा रही है ना बहुत मेहनत के साथ बन रही है, और इसके अलावा आपको ऐसा नहीं होगा कि अरे अभी भी मुझे डांसेस कहीं और से भी पढ़ने पड़ेंगे, नहीं, सिर्फ क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। वो क्वेश्चंस मैं आपको इस क्लास में भी कराऊंगी, नौ बजे वाली क्लास में बिल्कुल उसी रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे जो टॉपिक आप सात बजे करोगे, और शाम की सात बजे की क्लास में मिक्स क्वेश्चन हो जाएंगे। तो टेक्निकली आप मेरे साथ दो ही तो चीजें कर रहे हो, एक सब्जेक्टिव gk या static gk का टॉपिक और उसके क्वेश्चन, और एक आप मेरे साथ करो मिक्स क्वेश्चन जो कि शाम को सात बजे कर रहे हो, तो वो टेक्निकली है तो दो ही क्लासेस, और एक साइंस की क्लास जो कि आप मेरे साथ शाम को छह बजे करो, उसमें फिर सिर्फ साइंस करेंगे, gk की कोई बात नहीं होगी उसमें, सिर्फ प्योर साइंस। मिक्स क्वेश्चन के बीस टेस्ट दे दो, बीस पच्चीस, फिर मैं आपको वापस थ्योरी उसमें करा दूंगी जो जो आपके डाउट होंगे, ठीक है।
तो टेंशन नहीं है, मैं कहीं नहीं जा रही हूँ, आपके एग्जाम जो होंगे <coughs> उसी से रिलेटेड हम बात करेंगे। अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन जो है वो आप शुरू कर सकते हैं और इस प्लस सब्सक्रिप्शन के अंदर साइंस की क्लास बहुत जल्दी ही शुरू हो जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है, होपफुली नवंबर से ही शुरू हो जाएंगी। जो भी आप अनअकैडमी पे फ्री लाइव क्लासेस देखते हैं या प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं ssc के अलावा भी किसी भी चीज़ का, वहां पे अगर आप शिप्रा लाइव कोड यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट जो है वो एडिशनल बेनिफिट होगा। और ssc सेगमेंट में ही मेरी क्लासेस जो हैं वो आगे चलने वाली हैं, तो आप उसको फॉलो कर लीजिए। और शाम को आप मेरे साथ दो क्लासेस के लिए अनअकैडमी पे जुड़ेंगे, एक छह बजे और एक सात बजे। छह बजे वाली क्लास प्योर साइंस की होगी, इसमें अभी क्वेश्चंस चल रहे हैं, मिक्स टेस्ट चल रहे हैं क्योंकि एग्जाम है इसलिए मिक्स टेस्ट हो रहे हैं। उसके बाद ना इसी क्लास के अंदर अगर आप टॉपिक्स लिखते जाओ कि किन टॉपिक्स में से ना आपको दिक्कत आ रही है, थ्योरेटिकल पार्ट हम पढ़ रहे हैं पर हमें समझ नहीं आ रहा, तो आप उन टॉपिक्स को नोट डाउन करते जाओ और मुझे छह बजे वाली क्लास में बताते जाओ। उसी क्लास में मैं आपकी थ्योरी वाला जो पार्ट है ना उसको भी शुरू कर दूंगी, ठीक है। अब इस क्लास की पीडीएफ आपको कंबाइंड होके नौ बजे वाली क्लास में मिल जाएगी। अब बताइए कुछ दिक्कत? अब इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। देखो अगर आपने static gk के अस्सी टॉपिक जो मैंने सेग्रीगेट किए हैं काफी सारे एग्जाम्स को आ, देखने के बाद, पढ़ने के बाद, पीछे जो एक साल में पेपर हुए हैं, जो टॉपिक्स बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं और उन टॉपिक्स में आपको कहीं पे एक जगह कंबाइंड थ्योरेटिकल पार्ट नहीं मिलता। सबसे बड़ी देखो आप लोग की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि जब static gk के क्वेश्चन करते हो तो आप एक ही बात बोलते हो कि हमें तो थ्योरी नहीं आती पॉलिटी की, हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की या static gk की। तो अब आपके लिए ना ये सोल्यूशन है कि यहाँ पे ना आप मेरे साथ static gk की थ्योरी पढ़ो, उसी से रिलेटेड टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन भी करो और शाम को जो है ना वो आप सेवन पी एम पे जो है ना मेरे साथ चीजें पढ़ लो। अगर आप करोगे कि भाई साइंस यूट्यूब पे पढ़ना ही पढ़ना है, एनी how हमें तो पढ़ना है चाहे पेपर है या नहीं है, तो ये वाली क्लास सात से आठ की जो है वो थ्योरी और क्वेश्चन दोनों की हो जाएगी और नौ से साढ़े नौ साइंस के क्वेश्चन कर लेंगे। इस बात पे अगर आप राजी हो तो ऐसे बता दो, सिर्फ static gk डिटेल में और क्वेश्चन पढ़ने हैं तो आप बता दो, आप जैसे भी आपको चीजें समझ आती हैं वैसे आप बता दो। भाई आप लोगों को एग्जाम में मदद मिलनी चाहिए। यहां से पढ़ के अगर आप अपना एक या दो घंटा या तीन घंटे मेरे साथ बिता रहे हो पढ़ने के लिए, तो वो तीन घंटे एग्जाम में फ्रूटफुल होने चाहिए। ये ना हो कि हमने पढ़ा और कुछ तो आया नहीं एग्जाम में, तो वो वाला मैं नहीं चाह रही हूँ। इसीलिए ये अस्सी टॉपिक उठाए हैं कि आपको एग्जाम में ये ना लगे कि यार मैंने ना फोक डांसेस तो ढंग से पढ़े ही नहीं, या मैंने ना ये वाली चीज को रिट्स मैंने नहीं पढ़े। जैसे अगला वीडियो आपका रिट्स का आएगा, तो रिट्स मैंने पढ़े ही नहीं, क्या होता है रिट्स में मैंने डिटेलिंग नहीं की है। तो आप किसी भी एग्जाम को देने जाओ, स्टेट सर्विसेज भी देने जाओ, तो भी वो टॉपिक आपका।